दिवाली के अवसर पर बुक्सा जनजाति में रंगोली बनाने की वृहद परंपराएं आज भी जीवंत बनी हुई है। दिवाली से पूर्व Janjati समाज की महिलाएं व बालिकाएं अपने घरों के आंगन को लीप कर तथा मिट्टी व कंक्रीट की दीवारों पर अपनी परंपराओं के अनुसार शानदार चटखीले रंगों में चित्रकारी बनाती है। परंपरा है कि ऐसा करने से धन की देवी मां लक्ष्मी का घर में शुभागमन हो जाता है। दीपावली के अवसर पर Janjati बुक्सा समाज में रंगोली का आज भी विशेष व धार्मिक महत्व बना हुआ है। बुक्सा बालिकाएं अपनी प्राचीन परंपराओं का आज भी अनुसरण करते हुए अपने आवास की दीवारों और घरों के आंगन में बड़ी बड़ी रंगोलियां बनाकर घरों को सजाती है और मां लक्ष्मी को अपने यहाँ ठहरने का आह्वान करती हैं। आंगन के अलावा घरों की दीवारों पर धार्मिक चित्र भी बनाए जाते हैं। माता पार्वती, शिव तथा मां लक्ष्मी की आकृतियों को ही मुख्य रूप से इस चित्रकारी में उकेरा जाता है। इस संबंध में बुक्सा समाज से ही जुड़ी एक दिव्यांग चित्रकारा कुमारी रोशनी का पुरातन चित्रकारी को लेकर एक विख्यात नाम बना हुआ है। उन्होंने बताया कि पहले पहल कच्चे आंगन और कच्ची मिट्टी की दीवारों को गोबर से लीपने के बाद ही पवित्र रंगोली और चित्रों को उकेरा जाता था। आज भी यह परंपरा उन स्थानों पर कायम है जहां घर व आंगन कच्चे हैं, पर जहां आधुनिकता के चलते मकान कंक्रीट के बन गए हैं, वहां अब दीवारों पर चित्रकारी तथा आंगन में रंगोली बनाई जाती है। रंगोली और चित्रकारी में चटखीले रंगों का प्रयोग खुशहाली और तरक्की के प्रतीक के रूप में किया जाता है। पूर्व में यह रंग भी स्वयं ही प्रकृति जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनाए जाते थे, पर अब बाजार से सुलभता से रंग मिल जाने के कारण इन रासायनिक रंगों का प्रयोग बहुतायत से होने लगा है। बुक्सा समाज में यह रंगोली मुख्य रूप से महिलाएं ही बनाती है और युवा बालिकाओं को यह संस्कृति उनके बुजुर्गों से अभी तक दी जा रही है। दुखद पहलू यह है कि आज यह पुरातन परंपरा विलुप्त होने के कगार पर आकर खड़ी हो गई है। शिक्षा के बढ़ते प्रचलन और आधुनिकता की सजगता ने इन परंपराओं को ठोकर मारनी शुरू कर दी है। आज यह परंपरा केवल परंपराओं के निर्वहन को लेकर ही मंद मंद चल रही है। बुक्सा समाज की इस प्राचीन परंपराओं को पर्याप्त संरक्षण देने की सख्त आवश्यकता है। प्रदेश के संस्कृति विभाग को चाहिए कि वह Janjati समाज की इस विलुप्त होती जा रही चित्रकारी परंपरा को सहेजने के लिए सार्थक प्रयास करे, अन्यथा समय के साथ यह परंपरा भी अन्य परंपराओं की तरह विलुप्त हो जाएगी और तब केवल किताबों में ही इसका उल्लेख भर रह जाएगा। प्राचीन Janjati परंपराओं को आगे ले जाने वाले सभी कलाकार हाथों को दिल से सलाम। बाजपुर से अमित सैनी की विशेष रिपोर्ट।